हाँ जी बच्चों, अब हम क्वेश्चन नंबर 9 पे आ गए हैं और क्वेश्चन नंबर 9 है explain the consumer equilibrium in the case of single commodity. तो बच्चे क्वेश्चन नंबर 9 आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके एग्जाम में इसका 5 मार्क्स का इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का वेटेज रहता है। तो बच्चे क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, explain the consumer equilibrium in the case of single commodity. तो बच्चे क्वेश्चन नंबर 8 में हमने डिस्कस किया कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के बारे में कि कंज्यूमर इक्विलिब्रियम किसे कहते हैं। बच्चे जब कंज्यूमर अपने गिवन इनकम से, अपने लिमिटेड इनकम से जब किसी भी कमोडिटी को परचेज करने के लिए मार्केट पे जब वो जाता है तो वो एकदम से ही किसी भी चीज को वो परचेज नहीं कर लेता है। क्लियर है? उसके लिए क्या करता है, वो मार्केट में थोड़े 2-4 शॉप पे जा करके उसको जो चाहिए उसके बहुत सारे ऑप्शंस को देखता है। और जब ऑप्शंस को देखने के बाद, हालाँकि भले ही मान लीजिए वो ले अपना वो पहले वाले ही चीज ले ले जो उसने सबसे पहले देखा था, लेकिन वो स्टार्टिंग में परचेस नहीं करेगा उसको। अगर पहले वाली चीज ही पसंद आ गई तब भी उसको होल्ड करेगा, 2-4 चीजें और पसंद करता है और देखता है। क्यों? क्योंकि वो कंपेयर करता है कि उसके लिमिटेड इनकम में, उसके गिवन इनकम में उसके पास में ऑप्शंस कितने हैं। वो सभी ऑप्शंस को देखेगा, एक शॉप से दूसरे शॉप, दूसरे शॉप से तीसरे शॉप, इवन मार्केट भी चेंज कर करके देखेगा। और जब उसको ये एनालाइज कर करके ये रियलाइज कर पाएगा वो कि उसके इस गिवन इनकम में, इस लिमिटेड इनकम में ये जो ऑप्शंस है ये बाकी से ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, बाकी से मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, then वो पर जब वो कंफर्म हो जाता है, वो श्योर हो जाता है, फिर वो परचेज करने का डिसीजन ले लेता है कि मुझे मेरे इस गिवन इनकम में ये जो चीज है यही मुझे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रही है, बाकी इससे ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं दे सकती है। ऐसे श्योरिटी के बाद आने के बाद ही एज अ कंज्यूमर हम परचेज करने का डिसीजन लेते हैं। और जब आप परचेज करने का डिसीजन लेते हैं तो उसी सिचुएशन को हम कंज्यूमर इक्विलिब्रियम कहते हैं। और उस सिचुएशन में अगर शॉपकीपर आपको आपके ऑप्शंस को थोड़ा सा डाइवर्ट करने की कोशिश करे कि ये नहीं सर आप ये जरा ट्राई करें, तो आप सीधा मना कर देंगे कि नहीं मुझे अब चाहिए तो यही चाहिए। तो जब आप इस सिचुएशन में आने के बाद, रियलाइज होने के बाद, आप उस सिचुएशन में कोई भी चेंजेस को अफोर्ड नहीं करते हैं। तो बेसिकली अगर मैं सिंगल लाइन में अगर मैं कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को एक्सप्रेस करूँ तो हमारे लिमिटेड इनकम में मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल तक पहुँचने को ही हम कंज्यूमर इक्विलिब्रियम कहेंगे।
ये कोई नई बात आप नहीं पढ़ रहे हैं, आप अपने प्रैक्टिकल लाइफ में जाकर के एग्जाम्पल को आप देखिए और जरा उसको आप समझिए। इवन एक रुपए की टॉफी निकालते टाइम पर भी आप एक सेकंड के लिए कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सी टॉफी निकालूं, तो वहाँ पर भी आपके माइंड में कैलकुलेशन चल रहा है कि मेरे इस लिमिटेड सोर्सेस में मुझे जो ऑप्शंस अवेलेबल है इसमें से मैक्सिमम सेटिस्फाइड कौन करेगा, देन आप उसको परचेस करने का आप उसका डिसीजन लेते हैं। तो जब भी आप परचेस करने का डिसीजन लेते हैं इस श्योरिटी के साथ लेते हैं कि ये आपको मैक्सिमम सेटिस्फाइड करेगा, इसके अलावा कोई दूसरी चीज आपको मैक्सिमम सेटिस्फाइड नहीं करेगी, तभी आप उसको परचेज करने का डिसीजन लेते हैं। इसको हम कंज्यूमर इक्विलिब्रियम कहते हैं, जो कि क्वेश्चन नंबर 8 में ऑलरेडी हमने डिस्कस किया। अब क्वेश्चन नंबर 9 क्या आ गया, सेम कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को एक्सप्लेन करना है, मतलब एक कंज्यूमर के मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल तक पहुँचने के प्रोसेस को एक्सप्लेन करना है, लेकिन यहाँ पर क्या, in the case of single commodity. बच्चे अब आपके माइंड में चल रहा होगा सर कंज्यूमर इक्विलिब्रियम तो समझ में आ गया कि मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन, बट सर ये सिंगल कमोडिटी क्या है? तो बच्चे सिंगल कमोडिटी क्या है, कई बार ऐसा होता है कि हम एट अ टाइम दो कमोडिटी का कंजम्पशन कर रहे होते हैं, LIKE समोसा और पेप्सी। तो यहाँ पे सिंगल कमोडिटी स्पेसिफिक मेंशन इसलिए किया है कंफर्म करने के लिए कि आप एट अ टाइम एक ही कमोडिटी का कंजम्पशन कर रहे हैं। वो कुछ भी हो सकता है, आप अपने फेवरेट कुछ भी ले लीजिए, आप आइसक्रीम ले लीजिए, आप कोल्ड ड्रिंक ले लीजिए, आपका जो दिल करे आप उस कमोडिटी को सेलेक्ट कर लीजिए। एट अ टाइम कंज्यूमर एक सिंगल कमोडिटी का कंजम्पशन कर रहा है और कंजम्पशन करते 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 उसको कब मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा, कब वो इक्विलिब्रियम के सिचुएशन में आ जाएगा, ये इसको एक्सप्लेन करना है 5 मार्क्स में। क्लियर है? और इस क्वेश्चन को एग्जाम में दूसरे तरीके से भी पूछा जाता है, ये कि explain the market price of good, how does a consumer decide as to how many units of that good to buy. मतलब कि क्वेश्चन नंबर, इस क्वेश्चन को ऐसे पूछ सकते हैं कि किसी कमोडिटी का अपना एक मार्केट में प्राइस है, तो इसका मार्केट में प्राइस होता है, तो हम कैसे डिसाइड करते हैं कि हम इसकी कितने यूनिट को बाय करें। आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हैं तो हम ये डिसीजन कैसे लेते हैं कि आइसक्रीम की कितने यूनिट, समोसा का कंजम्पशन कर रहे हैं तो हम कैसे ये डिसीजन लेंगे कि इसके कितने यूनिट। अगर आप वाटर ड्रिंक कर रहे हैं तो आप कैसे डिसीजन लेंगे कितने गिलास।
वाटर की ड्रिंक करेंगे, चपाती का कंजम्पशन कर रहे हैं तो कितनी चपाती कंजम्पशन करेंगे। तो आप किसी के मार्केट प्राइस गिवन है और उस प्राइस पर आप ये डिसीजन कैसे करते हैं कि इसके कितने यूनिट का कंजम्पशन हम करेंगे। बेसिकली प्रैक्टिकल लाइफ में जाएँ तो सुबह भी आप कंजम्पशन करते टाइम पे डिसाइड करते हैं कितने यूनिट्स, दिन में भी आप ये डिसीजन लेते हैं, नाइट में भी आप ये डिसीजन लेते हैं, बाहर कहीं जाते हैं ये डिसीजन भी लेते हैं। मतलब लाइफ टाइम तक अभी तक आप ये डिसीजन दिन में कई बार लेते आए हैं कि मैं किस यूनिट का कितनी, किस कमोडिटी की कितनी यूनिट का कंजम्पशन करूँगा। यही आपके एग्जाम में आ गया। आप डिसीजन तो लेते हैं, हमें भी मालूम आप डिसीजन लेते हैं, बट वो डिसीजन किस बिहाफ पे लेते हैं, कैसे लेते हैं, जरा एक्सप्लेन करना है इसको। 5 मार्क्स में पूछ लिया मैंने आपसे आपकी यही बात को एक्सप्लेन करना है इसको। बड़ा इंटरेस्टिंग है या नहीं है क्वेश्चन, क्लियर है? अब बच्चे जरा इसका आपके माइंड में क्वेश्चंस आया है कि सर डिसीजन तो लेते हैं बट क्यों डिसीजन लेते हैं, और मैंने आपसे क्वेश्चन पुट करा तो आपके माइंड में एक सिंगल आंसर आया होगा, मुझे पता है क्या आंसर आया होगा, मैं आपके मन की बात समझ सकता हूं क्या आया होगा। आपके माइंड में ये आया होगा सर हमारे नीड्स पे डिपेंड करता है ना सर, सर नीड्स ज्यादा होती है तो ज्यादा यूनिट का कंजम्पशन कर लेते हैं और नीड्स कम होती है तो हम कम यूनिट्स का डिपेंड कंजम्पशन करते हैं। तो ये सब कुछ बेसिकली हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है कि हम कितने यूनिट का कंजम्पशन करेंगे, आपके नीड्स पे डिपेंड करता है। आपने ऐसा कहा, चलिए अगर आपका ये मानना है तो आपको मैं एक एग्जाम्पल से इस चीज को मैं जरा लेता हूं। आपने कहा है, इस पे आप अड़े रहना, बाद में नहीं पलटना। आपने, आपने क्या कहा कि हमारी नीड्स पे हम ये डिसाइड करते हैं कि हम किसी भी कमोडिटी के कितने यूनिट्स का कंजम्पशन करेंगे। ठीक है बच्चे, अगर आपका ऐसा मानना है तो देखिए मैं आपको आपके डिसीजन से कैसे मोड़ता हूं। फॉर एग्जाम्पल आप आइसक्रीम के कंजम्पशन के लिए गए और आपने पूछा कि आइसक्रीम कितने की है, तो ट्वेंटी रुपीज की आइसक्रीम है, बीस रुपए का एक कंजम्पशन करते हो और एक कंजम्पशन करने के बाद बस बीस रुपए पे करा और अपने घर आ गए। ये सिचुएशन रही आपकी आज की। क्लियर है? नेक्स्ट डे आप वहीं पे जाते हैं कि नेक्स्ट डे छोड़िए, मैं उसी टाइम की बात कर दूं, क्या वो आइसक्रीम दो रुपए की होती तो क्या आप एक आइसक्रीम के कंजम्पशन के बाद घर चले जाते? क्या आप घर चले जाते एक आइसक्रीम के कंजम्पशन के बाद? बताइए, नहीं जाते। अगर वो दो रुपए की आइसक्रीम होती तो आप एटलीस्ट फोर टू फाइव ice cream आप कंजम्पशन करके ही घर जाते। तो अगर आपके नीड्स पे डिपेंड करता है तो आइसक्रीम के रेट कम हो जाने से क्या स्टमक का साइज बड़ा हो गया? पहले तो आपको नीड्स नहीं थी, बीस रुपए तो एक खा के ही घर जा रहे थे, बड़ी कम नीड्स थी। ये दो रुपए होने से आपकी नीड्स कैसे बढ़ गई? ये चमत्कार कैसे हुआ आपके अंदर?
अगर आपके नीड्स से आप ये डिसाइड करते हो आप कितनी यूनिट का कंजम्पशन करोगे, तो अगर आप 20 रुपए में एक आइसक्रीम का कंजम्पशन कर रहे हो तो आप 2 रुपए में भी एक ही आइसक्रीम का कंजम्पशन करते हैं अगर आपकी नीड्स सेम है तो। लेकिन 2 रुपए में तो आप ज्यादा यूनिट का कंजम्पशन कर रहे हो। जनरली हम ऐसा ही करते हैं ना, हम ऐसा ही करते हैं ना। तो ये बात तो कहना गलत है कि हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है, कहीं ना कहीं हम उस कमोडिटी की प्राइस पे भी डिपेंड करता है कि हम उसकी कितने यूनिट का कंजम्पशन करेंगे। क्लियर है? तो आप कमोडिटी के प्राइस को आप नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं, उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। मेरी बात समझ में आई नहीं है आपको कैसे इसका इंपॉर्टेंट रोल रहता है, वो जरा देखिएगा, इस चीज को जरा आप समझिएगा कैसे आप करते हैं। बेटा कभी भी अपनी लाइफ में ना पैसे जब खर्च करते हैं ना किसी भी चीज के ऊपर, तो मनी फॉर द वैल्यू आप रिकवरी कर रहे नहीं कर रहे, ये हमेशा हम एनालाइज करते हैं कि जो पैसे मैं खर्च कर रहा हूं क्या इतने मुझे बेनिफिट मिल रहा है नहीं मिल रहा है सामने से, तभी इसको देखते हुए हम पैसा खर्च करते हैं, है ना। कभी भी अगर आप एक रुपए तक खर्च करते हैं तो मनी फॉर द वैल्यू आप जरूर मेजर करते हैं कि भैया इतना रिटर्न आ रहा है नहीं आ रहा है सामने से, इसके वैल्यू के इक्वल रिटर्न आ रहा है नहीं आ रहा है सामने से। अगर हमें लगता है मैं जो खर्च कर रहा हूं इतना मुझे कुछ सामने से मिल नहीं रहा है, तो क्या कभी हम उसको परचेज करेंगे, उस पर कभी हम एक्सपेंड करेंगे? कभी नहीं। एक कंज्यूमर का हमेशा नेचर क्या रहता है, जब वो मनी दे रहा है, पैसे दे रहा है, तो मनी फॉर द वैल्यू वो रिकवर करेगा ही करेगा, अदरवाइज वो परचेज करने का डिसीजन नहीं लेगा। ये कंज्यूमर का नेचर होता है। क्लियर है? इस नेचर को तो आप अच्छे से समझ गए। तो बच्चे क्या होता है जरा समझिएगा जरा इस चीज को। जब है ना हाई प्राइस होती है, काफी अपर लेवल प्राइस होती है, 20 रुपए की एक आइसक्रीम है, तो मैंने 20 रुपए ट्वेंटी रुपीज पे करा और एक आइसक्रीम का कंजम्पशन करा, मेरी नीड्स सेटिस्फाइड कुछ लेवल तक हुई है। अब ऐसा नहीं है कि मेरा बिल्कुल ही आइसक्रीम खाने का मन नहीं है, मेरे आइसक्रीम खाने का मेरा अभी भी मन है, अभी भी मेरा मन था, लेकिन मैं खाऊँगा नहीं। क्यों? क्योंकि यार 20 रुपए देने पड़ेंगे और आइसक्रीम वही है, तो अब मैं इसका कंजम्पशन नहीं करूँगा। अब आप सोचेंगे है ना बच्चे, नहीं करेंगे ना, सेकंड में 20 रुपए पे करने पड़ेंगे। तो आपके माइंड में एक, आ, बात आई है कि अब हम नहीं पे करेंगे। तो मेरा सवाल है ना, आप क्यों नहीं पे करोगे? पहले भी तो कंजम्पशन करने वाले आप ही थे, पहले भी तो आइसक्रीम सेम वही थी, पहले भी तो प्राइस वही था। जब आप पहले परचेस कर सकते थे तो सेकंड टाइम में आपने 20 रुपए रेट होने के बाद दूसरी आइसक्रीम क्यों नहीं कंजम्पशन करा? कह रहे नहीं दूसरी में वो फायदा नहीं है ना। अरे फायदा नहीं है, क्या बात कर रहे हो आप? पहली आइसक्रीम भी तो वही है ना, जब पहले बार में आपके सामने फायदा था तो दूसरी बार में फायदा क्यों नहीं है? रेट तो वही है, आइसक्रीम वही है।
सब कुछ सेम है तो पहले क्यों लिया आपने जब फायदा नहीं था तो? अब सेकंड आइसक्रीम पे क्यों कह रहे हो फायदा नहीं है? क्योंकि because of law of diminishing marginal utility, कि जैसे ही हम किसी भी कमोडिटी का कंजम्पशन कंटिन्यूअसली करते चले जाते हैं तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा लास्ट के कंपेरेटिवली कम हो जाता है, क्योंकि हमारे, हमारा जो सेटिस्फेक्शन लेवल है, हमें कितना मजा आने वाला है, हम कितना एंजॉय करने वाले हैं, ये हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है। बहुत तेज प्यास लग रही है तो एक गिलास पानी आपको बहुत एंजॉय करवाएगी, बहुत तेज भूख लग रही है वो एक चपाती बहुत एंजॉय करवाएगी, प्यास नहीं लग रही है सेम ग्लास ऑफ वाटर आप उतना एंजॉय नहीं कर पाएँगे, उतना सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं मिलेगा। तो हायर सेटिस्फेक्शन लेवल कब मिलता है आपको? जब आपकी नीड्स हायर होती है। और लोअर लेवल सेटिस्फेक्शन लेवल कब मिलता है? जब आपकी नीड्स लो होती है। और जब आपको नीड्स ही नहीं होती है तो सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं मिलता है। तो जब आपने फर्स्ट आइसक्रीम ट्वेंटी रुपीज में कंजम्पशन करा है, मुझे पता है आपको दूसरी आइसक्रीम कंजम्पशन करने का मन है, आप चाहते हैं एक और आइसक्रीम हो जाए, लेकिन बीस रुपए को देख करके आप रुक गए। जब आप बीस रुपए को देख के रुक गए तो आप पहले क्यों नहीं रुके? क्यों? क्योंकि पहले आपकी जो नीड्स का लेवल था ना, उसके अकॉर्डिंग आपका सेटिस्फेक्शन का भी हायर लेवल होगा। तो ट्वेंटी रुपीज पे कर रहे हो, कर देते हैं पे, मजा भी तो बहुत आएगा। क्या दूसरी आइसक्रीम में मजा नहीं आएगा? आएगा। दूसरी आइसक्रीम में क्या सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं मिलेगा? मिलेगा। बट एक आइसक्रीम के कंजम्पशन करने के बाद आपकी नीड्स का कुछ पार्ट फुलफिल हो, फुलफिल हो चुका है, अब आपके नीड्स उतनी है नहीं, नीड्स पहले से कम रह गई है, तो आपको वो सेम क्वालिटी पहले से कम सेटिस्फाइड करेगी। पेमेंट पहले जितना मैं दूँ, मजा पहले से कम आए, तो मैं क्या सोचूँगा, मजा तो आएगा बट बीस रुपए दे रहा हूँ ना, तो बीस रुपए पहले तो बहुत मजा आया था, बहुत नीड्स थी, बड़ा मन कर रहा था, अब एक आइसक्रीम कंजम्पशन कर चुका हूँ मैं, अभी भी मजा आएगा, बट बीस रुपए से कंपेयर करूँ तो शायद उतना मजा नहीं आएगा जितना कि मैं पे कर रहा हूँ। Then आप डिसीजन लेंगे money for the value second ice cream नहीं है, मन तो कर रहा है लेकिन मनी फॉर द वैल्यू नहीं है, जो पे कर रहा हूँ उसकी रिकवरी नहीं कर पाऊँगा। एज अ रैशनल कंज्यूमर आप डिसीजन लेंगे, नहीं भाई मनी फॉर द वैल्यू नहीं है, मैं बाय नहीं करूँगा। क्लियर है? समझ में आया आपको? क्लियर है बच्चे? चलिए मैं एक अगला एग्जांपल लेता हूँ। दो रुपए का आइसक्रीम है, एक आइसक्रीम कंजम्पशन करा आपने, बड़ा मजा आया, भैया अगली आइसक्रीम भी दे दो। क्यों भाई? अरे क्यों ले रहे हो? Because of law of diminishing marginal utility applicable यहाँ नहीं हो रहा है क्या? यहाँ सेकंड आइसक्रीम से कम मजा नहीं आ रहा है क्या आपको? सर मजा तो आ रहा है और पहले से कम भी आ रहा है, एप्लीकेबल भी हो रहा है, तो क्यों ले रहे हो, क्यों खर्च कर रहे हो इस पे? कह रहा, सर पहले से मजा कम आ रहा है लेकिन दो रुपए से तो ज्यादा ही आ रहा है, दो रुपए पे कर रहा हूँ लेकिन जो मुझे मजा आएगा दो रुपए से ज्यादा ही आएगा, दो रुपए से ज्यादा की रिकवरी तो मुझे मैं करूँ, कर ही रहा हूँ, दो रुपए में जाता क्या है अगर एक आइसक्रीम और मिल रही है तो।
तो कहीं ना कहीं जो आप पे कर रहे हैं उससे ज्यादा का आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है तो आप कंजम्पशन करेंगे, मनी फॉर द वैल्यू मिल रहा है, कंजम्पशन करेंगे। सेकंड आइसक्रीम कंज्यूम करा, थर्ड, अरे थर्ड भी कंज्यूम कर रहे हो, क्या बात है, कमाल कर रहे हो, पहले तो एक पर रुक गए थे, आज तीसरी आइसक्रीम चला दिया आपने, तो थर्ड आइसक्रीम आज क्यों? सर थर्ड में भी मेरा जो सेटिस्फेक्शन है पहले से भी कम मजा आ रहा है, पर सर जो भी आ रहा है ना दो रुपए से ज्यादा ही आ रहा है, मनी फॉर द वैल्यू है, दो रुपए में जाता ही क्या है, रिकवरी तो उससे ज्यादा ही है, तीसरी भी खाएँगे हम, चौथी भी खाएँगे, वाह भी वाह कमाल कर दिया, पांचवी भी खा ली। ये है पेमेंट, ये है satisfaction level, then satisfaction level, third पे सेटिस्फेक्शन लेवल, फोर्थ पे सेटिस्फेक्शन लेवल एंड फिफ्थ पे सेटिस्फेक्शन लेवल। क्योंकि जब आपने फर्स्ट कंजम्पशन करा तो पेमेंट ये करा, सेटिस्फेक्शन लेवल ये मिला, और जब आप सेकंड आइसक्रीम कंज्यूम कर रहे हो तो पेमेंट यही सेम कर रहे हो, बट सेटिस्फेक्शन लेवल आपका फॉल हो गया because of law of diminishing marginal utility, लेकिन आपके पेमेंट से तो ज्यादा ही है। जब थर्ड आइसक्रीम आप कंज्यूम कर रहे हैं तो भी आपका सेटिस्फेक्शन लेवल कम हुआ because of law of diminishing marginal utility, but money for the value है, पेमेंट ज्यादा है तो आप कंजम्पशन करेंगे। देन फोर्थ भी आपका ज्यादा है एंड फिफ्थ में भी आपके पास पे क्या आ गया, इक्वल। सिक्स क्यों नहीं कंज्यूम करा? नहीं भाई अब नहीं, अब नहीं कर रहा। अरे दो रुपए का ये कर लो, क्या हुआ बेटा, दो रुपए का ही तो है, कर लो, सिक्स भी कर लो, सेवन भी कर लो, एट भी कर लो, कर दो दुकान खाली, क्या हुआ, दो रुपए का ही तो है। क्योंकि सर कैसी बात कर रहे हो, आपने तो पहले पढ़ाया है because of law of diminishing marginal utility, एक टाइम ऐसा आता है, एक स्टेज ऐसा आता है, एक सिचुएशन ऐसी आती है कि कंज्यूमर की नीड्स पूरी की पूरी फुलफिल हो जाती है, कंज्यूमर पूरी तरीके से सेटिस्फाइड हो जाता है। जब उसकी नीड्स ही नहीं रहती है तो वो सेम क्वालिटी उसको कुछ भी सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं दे रहा है, मजा मुझे कुछ भी नहीं आ रहा है। एक, एक स्टेज पे जाकर के मेरा इससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल बिल्कुल ही खत्म हो चुका है, अब मुझे मजा नहीं आ रहा है। क्यों नहीं आ रहा है भैया अब आपको मजा? क्या आइसक्रीम चेंज कर दी है क्या? क्या प्लास्टिक की आइसक्रीम कर दी है क्या? अब मजा क्यों नहीं आ रहा है? नहीं सर आइसक्रीम तो वही है सर, लेकिन सर कंजम्पशन करते करते हमारी नीड्स भी तो फुलफिल होती चली जाती है, और एक टाइम ऐसा होता है कि हमारी नीड्स कंप्लीटली फुलफिल हो जाती है, फिर जब हमारी नीड्स ही नहीं है तो सेम क्वालिटी हमें कोई सेटिस्फाइड करेगा ही नहीं। तो कोई नहीं, कर लो, दो रुपए का तो है। नहीं सर दो रुपए का है तो क्या दो रुपए से फेंक थोड़ी नहीं देंगे हम। देखिए कंज्यूमर कैसे डिसीजन ले रहा है कि उसे कितने यूनिट को बाय करना चाहिए। वो जब जो पे कर रहा है अगर उससे ज्यादा उसको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, पेमेंट से ज्यादा मिल रहा है, वो कंजम्पशन कंटिन्यू रखेगा, और पेमेंट के इक्वल जब सेटिस्फेक्शन लेवल आएगा तो वो स्टॉप करेगा, वो स्टॉप करेगा उस सिचुएशन में कि पेमेंट ये रहा अब ये रहा, वो वहाँ पे स्टॉप कर देगा, क्योंकि इसके बाद अगर उसे कंजम्पशन कराना तो पेमेंट तो सेम ही करना है, बट सेटिस्फेक्शन लेवल नीचे चला जाएगा, मनी फॉर द वैल्यू नहीं आएगा। तो कंज्यूमर कब तक परचेस करता रहता है? जब तक कि उसकी पेमेंट के इक्वल उसको सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं मिल जाती है। तो जो वो प्राइस पे कर रहा है और जो उससे मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल है, जब दोनों इक्वल आ जाए तो कंज्यूमर रुक जाता है, ठहरो रुको, क्योंकि इसके बाद भी यही पेमेंट जानी है, पर मजा इससे कम आना है because of law of diminishing marginal utility. तो क्वेश्चन मेरा क्या था, explain the market price of good, how does a consumer decide as to how many units of that good to buy. Consumer कैसे डिसाइड करता है? तो पेमेंट और उससे मिलने वाले सेटिस्फेक्शन लेवल के हेल्प से वो डिसाइड करता है। तो जो पेमेंट कर रहा है अगर उससे ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है तो कंटिन्यूअसली कंजम्पशन करेगा, पेमेंट के इक्वल सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है then वो कंजम्पशन को स्टॉप कर लेगा, क्योंकि उसके बाद कंजम्पशन करता तो पेमेंट तो सेम ही जाना है, but because of law of diminishing marginal utility उससे नेक्स्ट टाइम मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ये बच्चे मैंने एक वर्बली प्रैक्टिकल एग्जांपल तो समझाया, पहले मैं आपको क्वेश्चन के अंदर आप पहले रम जाइए क्वेश्चन क्या है, क्लियर है, उसके बाद आप इसके आंसर पर आएँगे। Explain why the price which a consumer is willing to pay for a good equals to the marginal utility. Marginal utility in sense of satisfaction level of the consumer. Clear है? तो सेटिस्फेक्शन लेवल को यहां पे क्या कह रहे हैं हम, मार्जिनल यूटिलिटी। तो बच्चे क्या है, Ex-, explain why the price which a consumer is willing to pay for a good equal to the marginal utility of that good when purchasing a good. क्यों एक कंज्यूमर जो पे कर रहा है उसके इक्वल ही जितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है उतना ही वो पे करना चाहता है, जिससे कि उसका इक्विलिब्रियम स्टेज पर आ जाए, कंज्यूमर को मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिले। क्लियर है बच्चे, इस सिचुएशन को क्यों होता है? तो अब इसके आंसर के लिए आप मिस कर रहे होंगे इसका आंसर कैसा होगा। तो पहले मैंने क्वेश्चन एक्सप्लेन करिए, कर लिया। अब देखेंगे इसके नेक्स्ट में कि इसके आंसर को मैं इसी जो अभी मैंने वर्बली एक्सप्रेस करने की कोशिश की है आपको, ये आपका 5 से 10% भी अगर क्लियर है तो कोई बात नहीं। किसी भी मु-, किसी भी स्टोरी को किताब में पढ़ना एक अलग बात होता है, जाके थिएटर पे देखना एक अलग चीज होती है। अब इसके आंसर पे ना मैं आपको थिएटर में दिखाऊंगा, मतलब कि मैं एक इमेजिनरी शेड्यूल लेकर के उस शेड्यूल में समझाने की कोशिश करूंगा मैं क्या कह रहा था, मैं डायग्राम समझाने की कोशिश करूंगा मैं क्या कह रहा हूं, मैं थ्योरी को दोबारा अगेन रिपीट करूंगा मैं क्या कह रहा हूं, कुछ अजम्पशंस लेंगे। तो आइए अब चलते हैं हम इसके आंसर की तरफ।